मुझा जाए फिर छिन ऐस लुका सेजोर सर्दियों का सीजन भी बेहधी दिल्चश remedy होता है तो वहीं सीजन में ज्यादा तर खाया जाता है सर्सों का साग आथ आम तोल पर सर्सों का साग मक्य की रोटी और गुड़ा साथ खाया जाता है सरसो के साग मैं खनीज flavored ज्यादा मातरा में पाई जाती है होती है नियमित रूप से इसका स्योन करने से हमारे सरीर पोक्सक्तित्र प्राफ्ट होते हैं सर्सों के साग तो आये जांते हैं इसके फायदों के बारे में सरसों का साग गरवती महलाव के लिए काफी फायदे मंद होता है क्योंकि इसमें विटामिन के काफी मात्रा में पाया जाता है गरवती महलाव को उल्टी और मतली की समझ्या विटामिन के कारण ही होती है सरसों के साग में मौझूद विटामिन के और मेगा 3 फेटी एसिडस में सूजन को कम करने के लिए काफी फायदेमन्द होता है यह सूजन के साथ साथ गठिया और हर्दे रोग को भी कम कर देता है 3. सरसों के साग में एंटी ऑक्सिडेंट और एंटी इंफ्लेमेंटरी गुण पाये जाते हैं, जिसकी वज़े से कैंसर जैसी बीमारी को रोगने में मदद मिलती है 4. सरसों के साग में विवनिन परकार के हरदे रोगों को दूर करता है 5. सरसों के साग में फाइबर भी पाया जाता है जो हमारे अच्छे स्वास्त को बनाये रखने में बेहदी फायदे मन्द होता है दोस्तों ऐसी ही हर जानकारी को जानने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल क्योरेन को और हर अपडेट को तुरंत पाने के लिए बेल आइकन दबाना ना बोले यह है क्योरेन न्यूजरूम की रिपोट